बहुत ही डीप बना है, तो यहाँ पे आप आके मस्त आराम से एकदम आके नहा सकते हो। मरा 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 मरा, बच गया बच गया बच गया बच गया। एक राउंड में ही तुम्हारी गाड़ी का सत्यानाश हो जाएगा। और मैंने rourkela का लद्दाख का एक्सपीरियंस कर लिया है, अभी भी बाकी है, अभी भी बाकी है। और ओ my God, गिरा गिरा मरा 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 मरा, बच गया बच गया बच गया। बीस के स्पीड से अगर तुम आगे निकल गए तो मैं मान जाऊंगा भाई। सो गाइज फाइनली हम लद्दाख के लिए निकल गए हैं और अभी बसंती के बसंती ओवरब्रिज के ऊपर ही हैं। बहुत लोग सोच रहे होंगे भाई तू rourkela में कहाँ लद्दाख जा रहा है, तो एक्चुअली बहुत दिनों से ही हर कोई मुझे रिक्वेस्ट करते आ रहा था और आज मौका मिला है, मैं लद्दाख शेयर करने जा रहा हूँ और आपको भी दिखाऊंगा एक झलक। तो गाइज ये रहा उदित नगर चौक। अभी शाम होने आई है, ऑलमोस्ट छः बजने वाले हैं। और ये एक यहाँ के लद्दाख का एक खासियत ये है कि बीच बीच में आपको कुआं बनाया गया है, बड़ा बड़ा कुआं, ताकि आपको अगर गर्मी लगे तो आप यहाँ कुएं में, देखिए ये कुआं एक यहाँ पे है, देख सकते हो, यहाँ पे आप नहा भी सकते हो। देखिए आगे और एक कुआं मिलेगा, तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े कुएं हैं, इस कुएं में आप आके नहा सकते हो। बहुत ही डीप बना है, तो यहाँ पे आप आके मस्त आराम से एकदम आके नहा सकते हो। और इस तरह से रास्ते में हर जगह आपको कुआं दिख जाएगा। देखिए एक और कुआं यहाँ पे है, तो इस तरह से भरे पड़े हैं कुएं, वो भी खुला छोड़ा गया है, तो बच्चे वगैरह आराम से आके नीचे कूद के नहा सके। देखिए एक और कुआं, ये लगभग छः फीट के कुएं हैं जो आराम से एक यंग आदमी यहाँ आराम से नहा सकता है और बच्चे आराम से डूब डूब के नहा सकते हैं। ये सारे खुले छोड़े गए हैं, आपके हेल्प हो जाएगी। और आप सबका रिक्वेस्ट था बहुत दिनों से, तो मैं आज वो पूरा कर रहा हूँ गाइस। I hope आपको पसंद आएगा। आगे मैं दिखा रहा हूँ आपको लद्दाख, बने रहिए, लिए लीजिए। तो यहीं से लद्दाख की शुरुआत होती है। ये फेमस ladakh Rourkela में उड़ीसा टूरिज्म ने जो बनाया है आपके एक्सपीरियंस के लिए, जो लोग लद्दाख जा नहीं पाते हैं उनको यहाँ वो एक्सपीरियंस मिल जाएगा। और आप अभी देख रहे होंगे एक्चुअली रास्ता, एक तो लद्दाख हो, लद्दाख में ये भीड़ आपको नहीं मिलेगा गाइस, तो ये एक एडवांटेज है यहाँ पे। और लोगों का मानना है कि ये जो रास्ता है नब्बे के दशक से इसमें काम चल रहा है, नब्बे के दशक से अभी तक काम चल रहा है, पर अभी तक ठीक नहीं हुआ है। और देख लीजिए, ये ऑफ रोडिंग करना है ना गाइस आप लोगों को, तो यहाँ आ सकते हो आप। उदित नगर से बिसरा रोड के बीच में जो दरमिया है, बहुत कुछ एक्सपीरियंस मिलेगा आपको यहाँ पे। और सरकार ने जानबूझ के ये गड्ढे बना के रखे हैं ताकि जो यंगस्टर्स हैं, जो गाड़ी तेज चलाते हैं ना, तो वो गड्ढे के वजह से <laughs> तेज़ नहीं चला पाएंगे, उसके वजह से दुर्घटनाएं भी कम होंगी। ये एक सोची समझी चाल है गवर्नमेंट की, आपके लिए, आपके बेहतरी के लिए बनाया गया है। और भले ही आप गड्ढे में गिर के मरोगे अलग बात है, लेकिन गाड़ी धीरे चलाओगे तो स्पीड लिमिट की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इधर। और ये अभी हम town high school daily market पहुंच गए हैं। अभी भी लद्दाख ख़त्म नहीं हुआ है, आगे और है। उफ, ऐसे लद्दाख के कंडीशंस में आपको अगर गाड़ियां अगर ट्रैफिक ऐसे बना देना तो भाई लद्दाख का मज़ा किरकिरा हो जाता है यार। थोड़ा सा खाली मांगता है यार, इतना भीड़ बनाओगे तुम लोग घर से निकल के, लोगों घर में बैठो ना यार। आज हम निकले हैं लद्दाख का शेयर करने तो हमको आराम से करने दो। सो गाइज अभी आपको मैंने कुआं दिखाया, कुओं की फैसिलिटी आपको लद्दाख में नहीं मिलेगी। यहाँ rourkela में जो लद्दाख है इसमें आपको कुआं मिल जाएगा। आप अगर गर्मी से परेशान होकर नहाना चाहोगे तो नहा सकते हो, बीच बीच में आपको मिल जाएगा वो भी। और अभी जो आप देख रहे हो ये लद्दाख का सेकंड पार्ट है और ओह my God बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। और आप लोग जो कंप्लेन करते हो ना कि ये रोड ख़राब है ख़राब है, बिल्कुल नहीं। ये एक्चुअली ये एक रोज़गार देता है लोगों को। आप पूछोगे कैसे भाई, जो गाड़ी में सस्पेंशन होता है, रुको ये माइक वाले को जाने दो भाई, मुझे ऑफ रोडिंग कर दिया बंदे ने, ऐसे गाड़ी चलाओगे तुम लोग। तो गाइज जो गाड़ी में जो सस्पेंशन होता है तो भाई उसका यूज़ कब होगा? अगर रोड सही सलामत रहेंगे, प्लेन रहेंगे, तो भाई गाड़ी में सस्पेंशन का इस्तेमाल ही करना बंद कर देंगे ऑटोमोबाइल कंपनीज। या ऑटोमोबाइल कंपनीज में बहुत घाटा होगा, बेरोजगार होंगे। तो सस्पेंशन का यूज प्रॉपर हो पाए इसीलिए गवर्नमेंट ने ऐसे रोड बनाया है। ये लो लद्दाख का थर्ड पार्ट है, ये ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा भाई। एक्चुअल लद्दाख तो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन rourkela का लद्दाख ख़त्म ही नहीं होगा भाई। मरा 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 मरा। ये देखिए पूरा, कल यहाँ पे शुभम सिंह और हम आए थे ये पानी को कवर करने के लिए, अभी तक चल रहा है पानी लीकेज। वाह, लद्दाख में झरना भी मिलता है आपको यहाँ पे। और भाई हम चल रहे हैं लद्दाख के थर्ड पार्ट की तरफ और बहुत ही उम्दा एक्सपीरियंस। और आ, भाई एक बात बोलूँगा कि भाई जो नया नवेली गाड़ी जो खरीदते हो ना तुम लोग, गाड़ी नया वाला गाड़ी लेके इधर कभी मत आना <laughs> वरना तुम लोगों को जो एक्सपीरियंस होगा ना भाई, ऐसा लगेगा कि गाड़ी सौ साल पुरानी हो गई है तुम्हारी। एक राउंड में ही तुम्हारी गाड़ी का सत्यानाश हो जाएगा। हालांकि हमारा पुराना गाड़ी है तो हम लेके आ गए हैं। ओ भाई पहाड़ भी मिल जाएगा आपको यहाँ रोड में, तो one kind of similar experience just like Ladakh. और ये गाड़ी वाले इधर घुसा दिए हैं और हम फंस गए हैं।
ओके तो देखिए आगे और एक लद्दाख आपको मिल जाएगा। देखिए ये ये सबसे बेस्ट लद्दाख है। ओ my God, देखिए अभी गाड़ी हमारा पहाड़ में चढ़ रहा है, गिरेगा कोई कोई भी अगर गिरेगा यार, जैसे अगर नौसिखिया गाड़ी चला रहा होगा ना तो यहाँ पे पक्का गिरेगा। और हम तो भाई एक्सपीरियंस्ड है तो हम निकल गए हैं सही सलामत। ओ भाई भाई चलो भाई मैं जान बचा के रोड क्रॉस कर लिया हूँ। I hope आगे लद्दाख ना आए भाई, फिर भी बहुत डर लग रहा है, यहाँ कहीं पे भी लद्दाख आ सकता है। उफ, पता नहीं और कितने दशकों तक ये काम यहाँ पे रोड का चलेगा। जब तक चलेगा गाइस चलने दो, आप लोग एंजॉय करो। देखो और एक कुआं मिल गया इधर, पाँच छः फीट के कुएं मिलते हैं इधर। और ये देखिए कुआं यहाँ पे भी है, आप एंजॉय कर सकते हो, मस्त नहाना धोना यहाँ पे हो सकता है। और एक और कुआं, वो भी खुले छोड़े गए हैं, कोई भी अंदर कूद के नहा सकता है, I mean मर सकता है। चलो मेरा एक लाइफ में जो अधूरा सपना था वो पूरा हो गया और मैंने Rourkela का लद्दाख का एक्सपीरियंस कर लिया है। अभी भी बाकी है, अभी भी बाकी है। और ओ my God, गिरा गिरा मरा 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 मरा, बच गया बच गया बच गया बच गया बच गया बच गया, मैं बच गया रे। I hope आगे और कुछ ऐसा ना आए, लेकिन पता नहीं कैसे क्या होगा। वाह सही है। ओ my God, ये मरा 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 मरा, बच गया बच गया बच गया बच गया। तो गाइस <laughs> जितने भी जो निब्बा निब्बी लोग आजकल गाड़ियां चलाते हैं ना भाई, के टी एम वगैरह, भाई यहाँ पे आके चलाओ मान जाऊँ। बीस के स्पीड से अगर तुम आगे निकल गए तो मैं मान जाऊंगा भाई, सैल्यूट करूंगा तुम्हारे के टी एम और सुपर बाइक्स को। तो गाइस पता है क्या, <laughs> जो भी बड़े बड़े गाय नए नए बाइक्स निकलते हैं ना, उनका जो सस्पेंशन चेक होता है, उनको बहुत टफ कंडीशंस में गाड़ी चलवा के चेक किया जाता है। तो वो सब Rourkela लाया जाता है और इसी रोड में उनका टेस्टिंग किया जाता है कि यहाँ अगर गाड़ी पास हो गया ना तो वो गाड़ी कहीं पे भी टिक जाएगा। तो Rourkela में वो सब टेस्टिंग होते हैं, वो सस्पेंशन वगैरह की क्वालिटी चेक होता है। We should feel proud for that and instead of complaining we should feel proud for that. और मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा और भाई मैं <laughs> जिंदा बच के आ गया उदित नगर से बिसरा रोड के बीच से। और अभी भाई रिंग रोड आ गया भाई, यहाँ आके शांति मिल रही है। तो अभी मैं सीधा निकल जाता हूँ भाई, मैं घर जाके मिठाई खाऊंगा कि भाई मैं जिंदा बच के आ गया। ये तो गाइस ये रहा रिंग रोड, यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है, मेरा प्यारा रिंग रोड है।
और I hope आप सबको अच्छा लगा होगा वीडियो। ये है बसंती का फेवरेट जगन्नाथ मंदिर, जो सबने लगभग देखा हुआ है। जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ। प्रभु दस हजार सब्सक्राइबर करवा दो यार। हमारा जो मैगी बॉय का वीडियो आप सबने पसंद किया था वो ये रहा। अब जाते जाते मैगी बॉय से थोड़ा सा मिल लेते हैं। सुमित, मैगी बॉय से भी जाते जाते मिल लेते हैं।
देखिए ना, एक और लग गया।
भाई ने इतना ग्रोथ कर लिया और ये नया स्टॉल लगा दिया। तो भाई सुमित, कैसा चल रहा है Business?
जबरदस्त।
जबरदस्त, बस यही उम्मीद है और आगे भी चले। चलो काम चालू रखो, हाँ मैं आ रहा हूँ, थक गया पूरा, लद्दाख से आया हूँ भाई। <laughs>